सलमान खान के ओन बोड आने से रेस 3 को लेकर रिलीस से पहले ही काफी हाइप चल रहा था मगर अफसोर्स ये फिल्म क्रिटिक्स तो छोड़िये फैन्स को भी इंप्रेस नहीं कर पाई और सभी की नजरों में ये फिल्म एक फेलियर रही हाली में रेमो डिसूजा ने इस फिल्म के फ्लॉप होने के कारण पर कॉमेंट करते हुए कहा कि सलमान खान स्क्रिप्ट में काफी इंटरफियर किया करते थे और डिरेक्टर होते हुए भी उन्हें कोई भी क्रिएटिव फ्रीडम नहीं मिल सका रेमो ने स्क्रिप्ट के मोरिफिकेशन को इस फिल्म के फेलियर का कारण बताया मगर उन्हें क्या पता था कि इस बात से उन्हें कितनी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी रेमो के कॉमेंट से नारा सलमान खान ने तुरंट उन्हें रेसफोर से बाहर कर दिया और अब एक बात तो पक्की है कि जब भी रेसफोर बनेगी रेमो उस फिल्म का हिस्तान नहीं होंगे तो आपका इस बारे में क्या कहना है हमें जरूर बताएं